Good evening everyone. जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Cost Accounting। Cost Accounting के विषय में आज हम लोग पढ़ेंगे। बहुत इम्पोर्टेंट और आधुनिक युग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट अकाउंट के श्रेणी में आता है Cost Accounting। तो हम Cost Accounting में कॉस्ट निकालने से पहले जब किसी भी फैक्ट्री में या कंपनी में किसी भी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग होता है तो उसका कॉस्ट मालूम करना पड़ता है, क्योंकि जब तक किसी भी प्रोडक्ट का कॉस्ट नहीं मालूम उसको सेलिंग करना असंभव है। क्योंकि कोई भी व्यापारी पहले सोचता है कि वो कितना प्रॉफिट कमा सकता है इस प्रोडक्ट को बेच के, तो उस प्रोडक्ट को बेचकर प्रॉफिट कमाने के लिए पहले उसको जानना पड़ता है कि उसका कीमत कितना है। जब तक कीमत आप नहीं मालूम कर पाओगे तब तक आप कॉस्ट नहीं पता, मतलब कि सेलिंग नहीं कर पाओगे, और जब तक सेलिंग नहीं करोगे आपको प्रॉफिट नहीं होगा। और कॉस्ट के बेसिस पे ही अब कितना प्रॉफिट होता है कितना नहीं होगा उस विषय में चर्चा करें। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगे कॉस्ट के विषय में, उसके बाद हम लोग प्रोडक्ट का कॉस्ट निकालने के लिए सिखाएँगे आप लोग को हम कैसे कॉस्ट निकाला जाता है किसी भी प्रोडक्ट का। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देते हैं, जैसे कि Cost Accounting की जो हुआ था भारत में, जो इसका विकास हुआ था भारत में, जो कॉस्ट आया था वो 1944 में इसकी उत्पत्ति हुई थी भारत में 1944 में, जो कि इंडियन इंस्टीट्यूट उसका नाम था उस समय, मतलब कि जब मतलब कि कहा जाता है जब Indian Institute Cost and Works Accounting, मतलब Indian the Indian Institute of Cost and Works Account Accounts of India की स्थापना हुई थी 1944 ईस्वी में। तो उस समय इसका वैल्यू उतना कुछ खास नहीं था, बस यही परीक्षा पर्पस से इसका मतलब ये हुआ था, एग्ज़ाम देना है, पास होना है, तो वहाँ से एक डिग्री मिलता था। इसका मतलब क्या वैल्यू है कॉस्ट अकाउंट का, ये कब मालूम चला भारत में? स्थापना तो हो चुका था 1944 में इसकी स्थापना हो चुकी थी Cost Accounting की, जो कि कहा जाता है कि एक इंस्टीट्यूट भी बना, उस इंस्टीट्यूट से जो भी पास करता था, जो भी वो इंस्टीट्यूट से पास किया उसको वहाँ से कॉस्ट अकाउंट की डिग्री मिलती थी। वो इंस्टीट्यूट का नाम था the Institute of Cost and Works Accounts of India, but इसका वैल्यू उस समय कुछ नहीं था। लेकिन second world war, second world war यानी कि दूसरा विश्व युद्ध जब हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद, वर्ल्ड वार के बाद जो हुआ, जब भारत आज़ाद हुआ सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद 1947 में, तब हुआ कि बहुत सारा इंडस्ट्री भारत में खुलना धीरे धीरे शुरू हो गया। जब इंडस्ट्री खुलना शुरू हुआ भारत में 1947 के बाद, तब लोगों को कॉस्ट का मतलब कॉस्ट के कॉस्ट के विषय में कॉस्ट का वैल्यू समझ में आया। भाई कॉस्ट भी जब तक कॉस्ट की आवश्यकता, तब लोगों को, बड़े बड़े व्यापारी को, उद्योगपतियों को, जब इंडस्ट्री खुलने लगा भारत में 1947 के बाद, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, तब लगा कि भाई कॉस्ट भी कुछ वैल्यूएबल चीज़ है, कॉस्ट की आवश्यकता पड़ने लगी। तब लगा कि नहीं, ये कॉस्ट जब तक नहीं मालूम चलेगा भाई सेलिंग कैसे करेंगे। धीरे धीरे ऐसा लगा कि नहीं कॉस्ट चाहिए, इसका एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। हर एक लेखापाल के पास, हर एक अकाउंटेंट, जितने भी अकाउंटेंट थे सब अकाउंटेंट को कॉस्ट का ज्ञान होना चाहिए। जब तक कॉस्ट का ज्ञान नहीं, अकाउंटेंट कंप्लीट नहीं होगा। ये 1947 के बाद ये चीज़ धीरे धीरे भारत में विकास मतलब विस्तार रूप लेना शुरू कर दिया, क्योंकि उससे पहले भारत का खुद का इंडस्ट्री सब नहीं था। इंडस्ट्री खुलना शुरू हुआ, इंडस्ट्री खुलना शुरू हुआ तो बहुत सारा प्रोडक्ट प्रोडक्शन शुरू हो चुका था। जब प्रोडक्शन धीरे धीरे शुरू हुआ तब अकाउंटेंट के अंदर मतलब कि मालूम चला कि भाई कॉस्ट का अभाव है आपके अंदर। तब कॉस्ट, कॉस्ट अकाउंट की वैल्यू समझ में आई। नाइनटीन, नाइनटीन फिफ्टी नाइन, उन्नीस सौ उनसठ में भारत में जो है एक अधिनियम पारित हुआ। उस अधिनियम का नाम था cost and works accountant act. आपसे पूछा जाए कंपनी अधिनियम क्या है, तो रिसेंटली क्या बोलते हैं हम लोग, <clears throat> 2013 बोलते हैं, सॉरी, ठीक है। उससे पहले क्या था, 1956 था। कोई पूछता पार्टनरशिप अधिनियम क्या है, तो हम लोग क्या बोलते हैं, 1932 बोलते हैं। ठीक उसी, उसी तरह से आपसे पूछा जाए कॉस्ट अधिनियम क्या है, तो आप क्या जवाब दोगे कॉस्ट अधिनियम के विषय में, उन्नीस सौ उनसठ। तो उन्नीस सौ उनसठ अधिनियम पारित हुआ, जिस उस अधिनियम का नाम था cost and works accounts act, पारित किया गया। और उसके लिए पढ़ाई से मतलब शुरू हुई the institute of cost and works accountant of India, accounts of India में। वहाँ से कोई भी इसकी स्थापना याद रखना है, कोलकाता में स्थापित किया गया था। ये, ये इंस्टीट्यूट कोलकाता में स्थापित हुआ, इसीलिए लोग बोलता है कि भाई सीए के लिए तो कॉस्ट कलकत्ता सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि कोलकाता में इसका कुछ ज़्यादा मतलब कि स्थापना शुरू, शुरू स्टार्टिंग में हुई, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं कोलकाता ही बेस्ट होता है। स्थापना कहाँ हुई थी? कोलकाता में हुई थी। तो स्थापना होने के भारत में जो लेखापाल कहलाता था, लेखापाल उसको कॉस्ट अकाउंट्स के नाम से, वहाँ से जो भी, जो भी मतलब कि, जो भी मतलब कि वहाँ से पा, पास होने के बाद, उस इंस्टीट्यूट से पास होने के बाद जो भी वहाँ से निकलता था उसको कहते थे कॉस्ट अकाउंटेंट्स कहते थे। जब तक वहाँ से वो मतलब the institute of cost and works accounts of India से, अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया से पास नहीं होगा, तब तक उसको कॉस्ट की डिग्री नहीं देती थी, और तब जब तक डिग्री नहीं मिलेगा, और याद रहे उस समय का वो उस टाइम का सबसे बड़ा डिग्री माना जाता था उसको, सर्वोच्च डिग्री माना जाता था उस टाइम का। जिससे भारत में अभी भी देखिएगा, अभी हमारे यहाँ क्या है, लॉकडाउन हो चुका है, सब बंद है। वैल्यू किसका है? अभी भी सरकार सिर्फ इंडस्ट्री की तरफ ध्यान दे। इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री हो या बिजनेस, व्यापार में, व्यापार में गवर्नमेंट किसी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकती है। चाहे किसी भी देश से, हम लोग सब जानते हैं कि चाइना भारत का बहुत बड़ा शत्रु है, चाइना से दुश्मनी है, लेकिन इंडिया में आपको सारा नब्बे परसेंट प्रोडक्ट जो है चाइनीज मिलता है। तो बिज़नेस में कोई लड़ाई, बिजनेस में कोई कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता है। तो उस समय भी मतलब कि भारत सरकार, मतलब कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत सरकार इस पर कुछ ज़्यादा ही जोर दिए और उस समय कॉस्ट अकाउंट की महत्व समझ में आई। उस समय एक इंस्टीट्यूट बना था कोलकाता में, वहाँ से डिग्री पास करने के बाद ही वो कॉस्ट अकाउंटेंट तैयार होते थे, प्रमाण पत्र जब तक नहीं मिलेगा। फिलहाल इतना ही है। क्लास ओपन होने के बाद आपको और अच्छे तरीके से इसको हम समझाएंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। अभी इतने आज हम, हम लोग सिखाएंगे आप लोग को कॉस्ट अकाउंट तैयार कैसे करते हैं, ठीक है। अब किसी फैक्ट्री में किसी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग होने तक, मतलब मैन्युफैक्चरिंग जब कोई प्रोडक्ट होता है तो उसका लागत कैसे मालूम करेंगे, लागत तक जाते जाते जब तक लागत मालूम करेंगे तब उसको सेल करेंगे, तब मालूम चलेगा हमको प्रॉफिट हुआ या फिर लॉस। तो उसकी लागत तक कैसे पहुंचेंगे, क्या प्रोसीजर होगा कि एक फैक्ट्री में कच्चा माल आने के बाद कौन-कौन प्रोसीजर से गुजरता है, किस-किस प्रोसीजर से गुजर कर तब कॉस्ट तक पहुंचेगा, उस विषय में आज चर्चा करेंगे। तो आपके सामने एक फॉर्मेट रखे हम किसका, मटेरियल कंज्यूम निकालने का। देखो मटेरियल कंज्यूम कैसे निकालते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, opening stock of raw material जो रहता है उसको हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे दिखाते हैं, opening stock of raw material को। Opening stock of raw material यहाँ दिखा दिए हम लोग। अब इसमें प्लस क्या-क्या हो सकता है जो कि हम लोग जानते हैं, इलेवेंथ क्लास का ही बेसिस है। Purchase of raw material, carriage on purchase या फिर कैरेज इनवर्ड। कैरेज इनवर्ड का मतलब भाड़ा होता है, सेल जब करते हैं उसमें भाड़ा। Octroi and custom duty, octroi भी एक तरह का टैक्स होता है, याद रखें टैक्स। ऑक्ट्री क्या होता है, एक तरह का टैक्स। कस्टम ड्यूटी, कस्टम का टैक्स। खैर इसके विषय में थोड़ा सा चर्चा कर देते हैं अभी आपको, ऑक्ट्री होता है क्या चीज़, ये ऑक्ट्री क्या होती है इसके विषय में थोड़ा सा हम बताएंगे आपको, ठीक है। देखिए ऑक्ट्री होता है क्या, जिस प्रकार से हम लोग कोई भी माल को एक म्युनिसिपल से दूसरे म्युनिसिपल जब बेचने जाते हैं तो म्युनिसिपल को छोटा मोटा कर देना पड़ता है, छोटा मोटा कर, उसको ऑक्ट्री कहते हैं, जो एक तरह का डायरेक्ट खर्च होता है वो।
छोटा मोटा कर, जैसे मान लिया जाए हाट बाजार जो होता है, जैसे कि कोई भी आदमी मवेशी बेचने के लिए आया तो सरकार जो होता है हर नगर पालिका के अंदर एक कॉन्ट्रैक्ट पास होती है। जैसे कि आपके यहाँ हटिया लगा हुआ है, देखते होंगे अभी हम लोग के यहाँ गांधी मैदान में हटिया लगा हुआ है, तो जितने भी लोग हटिया में वो माल बेच रहे हैं सब्जी वगैरह, उन सबको बट्टी के रूप में कुछ पैसा देना पड़ता है, और वो पैसा कहाँ जाता है? नगर पालिका के पास जाता है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं? ऑक्ट्री कहते हैं। समझ छोटे मोटे कर के रूप में दिया गया पैसा है, वो कर है, एक तरह का टैक्स है, क्योंकि आप जब गवर्नमेंट प्रॉपर्टी पे बैठकर कुछ चीज़ बेचोगे तो गवर्नमेंट को बट्टी टैक्स देना पड़ेगा, उस टैक्स को हम लोग ऑक्ट्रीज कहते हैं। अब सवाल ये उठता है, आप कभी हम लोग देखते नहीं होंगे हाट बाजार में कभी देखे हैं कि नगर पालिका का आदमी आया पैसा वसूल करने के लिए? नहीं देखे होंगे आप कभी, हम भी नहीं देखे, आप भी नहीं देखे। तो नगर पालिका किसी अननोन पर्सन को उसका कॉन्ट्रैक्ट दे देती है और एक मुश्त पैसा साल भर का नगर पालिका उस आदमी से ले लेती है। उसका एक तरह का क्या बोलते हैं, उसका <coughs> क्या था बोलते हैं उसको, एक डाक लगता है। डाक में जो आदमी इसी की जो जितना पैसा देता है, जानबे का डाक का मतलब क्या होता है, बोली लगता है कि कोई बोलता लाख, कोई बोलता दो लाख। जैसे कि मान लिया जाए हम एक लाख में इस हटिए का कॉन्ट्रैक्ट ले लिए, तो नगर पालिका को एक लाख रुपए एक मुश्त दे दिए। अब उस हटिया से हम साल भर के अंदर में दो लाख कमाए, पाँच लाख कमाए, नगर पालिका को उससे कोई मतलब नहीं होगा। नगर पालिका रोज आठ ना एक टका कलेक्शन करने नहीं आएगा, नगर पालिका एक मुश्त आपसे पैसा वसूल कर लेगी। समझ में आ गया बात? तो ये हुआ ऑक्ट्री। ऑक्ट्री भी क्लियर हो चुका आपका। उसके बाद डायरेक्ट एक्सपेंस ऑन मटेरियल, यानी रिलेटेड से मटेरियल से रिलेटेड होगा तो उसको ही प्लस कर देंगे। आप देखिए माइनस क्या क्या होगा, जितना भी डिफेक्टिव मटेरियल होगा, जितना मटेरियल रिटर्न, जितना क्लोजिंग होगा घटा देंगे तो निकल जाएगा मेरा मटेरियल कंज्यूम। याद रहे डिफेक्टिव मटेरियल, मटेरियल खराब जो हो जाएगा, चोरी हो जाएगा, या फिर रिटर्न होगा, या फिर ट्रांसफ़र करेंगे, उन सबको घटाएंगे। देखिए यहाँ आपको हम कर देते हैं क्लियर, क्या क्या माइनस किए हैं। Closing stock of raw material, उसके बाद सोल्ड, पुराना कॉस्ट ऑफ सोल्ड, जितना मटेरियल बेच दिया वो भी घटेगा। Wastage, abnormal wastage, defective material, cost of abnormal wastage, यानी कर दूसरे ट्रांसफर को ट्रांसफर किए वो सारा जितना भी ओवरऑल सब आइटम, इतना ही लिमिटेड आइटम, इसको घटा देंगे तो मेरा रिजल्ट जो निकलेगा वो क्या हो जाएगा आपका मटेरियल कंज्यूम्ड। यानी कि फैक्ट्री में इतना रुपये, इतना रुपये का मटेरियल है। अब मटेरियल कंज्यूम निकालने के बाद क्या करेंगे हम लोग, इस चीज़ को गौर से समझेंगे। जब मटेरियल निकल जाएगा फैक्ट्री में तो ध्यान देंगे हम लोग क्या क्या आप इसमें <coughs> अब देखो हम लोग फिर से आते हैं, हम लोग रॉ मटेरियल कंज्यूम निकालने के लिए सीख चुके हैं। अब उसको नहीं देखना, डायरेक्ट यहाँ से देखना हमको। हम लोग मटेरियल कंज्यूम निकाल चुके हैं, फैक्ट्री के पास इतना रुपया का कच्चा माल है जो भी हो। अब उसमें दो चीज़ जुड़ता है, एक डायरेक्ट लेबर और डायरेक्ट चार्जेबल एक्सपेंस, ये दोनों जुड़ जाता है। याद रखना डायरेक्ट लेबर में यदि कभी-कभी अबनॉर्मल आइडियल टाइम होता है, अबनॉर्मल आइडियल टाइम जो होगा तो वो पर्सनली मतलब कि डायरेक्ट वेजेज या डायरेक्ट लेबर का खर्च होता है। तो डायरेक्ट लेबर का पर्सनल खर्च है, इससे हम उसको माइनस करके तब जाकर अंदर में शो करेंगे, इसी से डायरेक्टली माइनस करेंगे, डायरेक्ट इससे अब नॉर्मल आइडियल टाइम को, जो कि यहाँ फॉर्मेट पे नहीं है, हम आपको समझा दिए। अब नॉर्मल आइडियल टाइम अलग से माइनस करने का चीज़ नहीं है, वो आपको माइनस करना होगा किससे, तो आपको लेबर या फिर डायरेक्ट वेजेस से लेस करेंगे हम लोग। लेस करने के बाद उसको अंदर दिखा देंगे। क्लियर? इतना कर लेने के बाद हम लोग का जो रिजल्ट आएगा प्राइम कॉस्ट कहते हैं। याद रखना प्राइम कॉस्ट का दूसरा नाम भी होता है, प्राइम कॉस्ट को हम लोग डायरेक्ट कॉस्ट के नाम से भी जानते हैं, डायरेक्ट कॉस्ट भी इसको कहते हैं हम लोग। ये डायरेक्ट कॉस्ट हो गया। जब डायरेक्ट कॉस्ट मालूम चल गया कंपनी का, तो अब ये पैसा चला जाएगा, अब ये पैसा ट्रांसफर हो गया, डायरेक्ट कॉस्ट का पैसा फैक्ट्री में चला जाता है। पहले तो फैक्ट्री में एक कच्चा माल आया, डायरेक्ट खर्च उस पर करने के बाद, सॉरी डायरेक्ट एक्सपेंस करने के बाद डायरेक्ट कॉस्ट निकल गया। अब ये डायरेक्ट कॉस्ट चला गया फैक्ट्री के पास। अब फैक्ट्री का सारा हम लोग क्या करेंगे, एक्सपेंसेस को दिखाएंगे फैक्ट्री का। तो फैक्ट्री उसको कहते हैं फैक्ट्री ओवरहेड भी कर सकते हैं या फिर वर्क्स ओवरहेड भी कहेंगे। इसको आपको याद रखना होगा, ये फैक्ट्री का सारा खर्च है। आप कॉस्ट अकाउंट जब तैयार करेंगे तो फैक्ट्री का पैसा ऑफिस में, ऑफिस का पैसा फैक्ट्री में नहीं दिखा सकते आप। आंसर तो आ जाएगा, बट आपको कंपनी कभी नहीं रखेगी ऐसे, ऐसे अकाउंटेंट को कभी नहीं रखेगा कंपनी, जिसको ये नहीं पता है ये फैक्ट्री का खर्च कौन है, ऑफिस का खर्च कौन है। आपको ये सारा आइटम को ध्यान में दो बार तीन बार पढ़ेंगे तो आपको समझ, ये सारा खर्च होता है, ये सारा फैक्ट्री का खर्च होता है। फैक्ट्री का खर्च हम लोग क्या करें दिखाने के बाद अब उसमें डब्ल्यू आई पी यानी कि वर्क इन प्रोग्रेस, फैक्ट्री का सारा खर्च ला के जोड़ दिए तो निकल गया मेरा डब्ल्यू आई। उसके बाद जोड़ने के बाद उसमें क्या W I P direct cost में फैक्ट्री का सारा कॉस्ट खर्च लाएंगे, सारा खर्च जोड़ने के बाद जो निकलेगा उसको W I P opening stock of work in progress को जोड़ेंगे, <coughs> sorry opening stock of work in progress को जोड़ेंगे और closing stock of work, work in progress को घटा देंगे। इतना करने के बाद ये सेल्स ऑफ स्क्रैप जो है अंतिम में सबसे अंतिम प्रक्रिया होता है फैक्ट्री का। Opening stock of work in progress है दिया हुआ है तो ओपनिंग क्लोजिंग को जोड़ घटा करने के बाद लास्ट पे हम लोग क्या करेंगे, सेल्स ऑफ स्क्रैप को माइनस करेंगे।
जब सेल्स ऑफ करेंगे तो रिजल्ट जो आएगा उसका नाम हो जाएगा वर्क्स कॉस्ट या फिर फैक्ट्री कॉस्ट के नाम से इसको जानते हैं। अब फैक्ट्री से माल बनकर निकल चुका है। अब प्रोडक्ट जो था, जो कि माल, कच्चा माल आया था, तो फैक्ट्री में कितना रुपया इसका माल, इससे कच्चा माल आया, कितना दस लाख का कच्चा माल आया, तो फैक्ट्री में कितना, फैक्ट्री का सारा लेबर तेवर जितना भी है, technique, technician, director, for, foreman salary, depreciation काटने, खर्च करने पर, खर्च करने के बाद हमको मालूम चल चुका है कि कोई भी माल, इस माल का फैक्ट्री में कीमत इतना रुपया हो गया, जितना भी जो इसका ना फैक्ट्री में अभी तक फैक्ट्री में ही है, प्रोडक्ट अभी फैक्ट्री में ही है और फैक्ट्री में इसका इतना रुपया हो चुका है। मान लो एक लाख का माल आया था, कच्चा माल आया था और फैक्ट्री में कितना हो गया अभी तक पाँच लाख का हो चुका है। ये सारा चीज़ देने का अब इसमें ऑफिस में खर्च जुटेगा। अब ये माल कहाँ चला गया, ऑफिस जाएगा। तो ऑफिस ओवरहेड कहते हैं इसको, ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड या फिर ऑफिस ओवरहेड डायरेक्ट बोल देते हैं इसको हम लोग। ऑफिस का खर्च में क्या क्या आता है, देखिए सैलरी है, एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंस है, पोस्टेज है, और दिखाते हैं आपको। अब सैलरी का सारा, ए, ऑफिस का सारा खर्च को हम लोग क्या करेंगे, जोड़ देंगे। देखिए ऑफिस का खर्च में क्या क्या आ गया, ऑफिस का ये सारा खर्च को जोड़ने के बाद जो रिजल्ट आएगा उसका नाम हो जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब ये प्रोडक्शन, इसको टोटल कॉस्ट के नाम से भी जानते हैं। अगर आगे कुछ नहीं दिया हुआ है तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को आप टोटल कॉस्ट कह सकते हैं। क्लियर? तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या टोटल कॉस्ट एक ही चीज़ होता है। तो ऑफिस का सारा खर्च देने के बाद क्या निकल गया, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अगर प्रश्न में ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश, अब मतलब कि को प्रोडक्शन तैयार हो चुका माल, माल अब तैयार ऑफिस में कंप्लीट तैयार, ऑफिस का सारा खर्च हम काटें तो यानी कि अब माल जो है ऑफिस में आते आते समझ लो दस लाख का हो चुका है। उसमें अगर opening stock of finish goods दिया हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ दिया, ओपनिंग जोड़ के क्लोजिंग घटा के निकल जाए कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, यानी कि माल बेचने का <coughs> इतना रुपये का कीमत है, माल इतना में बिक सकता है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इतना है। बट अब इसके आगे भी ख़त्म नहीं हुआ है। अब ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, अब माल बेचने के क्रम में बहुत सारा खर्च करना पड़ता है। जब माल को सेल करने के लिए जाएंगे या फिर माल को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो माल को सेल करने डिस्ट्रीब्यूट करने पे प्रसार करना पड़ता है, कुछ माल डूब जाता है, मैनेजर को सैलरी देना पड़ता है, बहुत सारा एक्स्ट्रा खर्च होता है। उस खर्च का नाम होता है selling and distribution expense. Selling and distribution expense में ये सारा खर्च होता है, तब माल का कॉस्ट ऑफ सेल्स। अब ये माल कंप्लीट क्या हो गया आपका, माल बिक रहा है, बेचने के क्रम में कंपनी इतना सारा खर्च करती है, बेचने के क्रम में जब बेचती है तो इसका का, काम होता है कॉस्ट ऑफ सेल्स, यानी कि माल इतना रुपये में बिक रहा है। अगर <clears throat> माल का कीमत इतना हो गया, पता चल चुका हमको, कंप्लीट माल सेलिंग जिस समय सेल कर रहा है, एग्जैक्ट सेलिंग टाइम में इसका माल इतना रुपया पता चला कीमत है। अब सेल कितना में कर रहा है वो कंपनी डिपेंड करेगी कितना में सेल कर रहा है। जितना में सेल करेगा दोनों के बीच का जो बैलेंसिंग फिगर होगा, क्या वो प्रॉफिट नहीं हो जाएगा? इन दोनों के बीच का बैलेंसिंग फिगर प्रॉफिट या फिर लॉस, फिगर प्रॉफिट या लॉस हो जाएगा आपका। ये इतना कर लेंगे तो आपका कंप्लीट ये हुआ किसी भी प्रोडक्ट का कॉस्ट निकालने का तरीका, प्रॉफिट निकालने का भी तरीका कर सकते हैं इसको। अब एक कॉलम आपके सामने ये बना हुआ है, जैसे कि ये कॉलम बना हुआ आपके सामने देखेंगे आप, हम लोग यहाँ पे दिया हुआ नमूना दिखाया कॉस्ट शीट का, ये स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट भी हो गया और कॉस्ट शीट भी हो गया। अब स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट जब बनाएंगे तो ये कॉस्ट शीट वाला कॉस्ट पर यूनिट का कॉलम तैयार नहीं करेंगे हम लोग, डायरेक्ट एक कॉलम तैयार करेंगे, सारा आइटम को यहाँ पे रखेंगे, इस इधर जोड़ कर अंदर कर देंगे डायरेक्ट। लेकिन कॉस्ट शीट से तैयार करेंगे तो आउटपुट क्वेश्चन में जरूर दिया हुआ रहेगा कितना आउटपुट है, यहाँ पे आउटपुट लिख देंगे जितना आउटपुट दिया हुआ रहेगा। ईच एंड एवरी आइटम को आउटपुट से भागा देते चलेंगे, कॉस्ट शीट तैयार हो जाएगा आपका, सबका पर, पर मतलब पर यूनिट निकल जाएगा। बस यही एक एक्स्ट्रा कॉस्ट शीट बनाने का और कुछ नहीं है। ये कंप्लीट हो गया आपका कॉस्ट निकालने का प्रोसीजर। आप लोग इसको अच्छे से कॉपी पर नोट्स करेंगे ये फॉर्मेट को, ये कंप्लीट फॉर्मेट है, और उसके बाद फिर हम इस पर न्यूमेरिकल बताएंगे, इसको समझेंगे भी आप लोग।